नमस्कार दोस्तों स्वागत आपका हमारे यूटिव चैनल माई सो में तो चलिए दोस्तों आज हम बात करेंगे कलर्ष टीवी के मोस्ट पॉपलर सो ससुराल सीमरका के बारे में और जाने हैं कि आखिरी ये सो बंद क्यों हो गया था यह एक बारतिय दारवाइक सो था इसो के कुल 2063 एपिसोड को कर्ष टीवी चैनल पर टेलीकर्ष किया गया था इसो का पहला एपिसोड 25 अपराल 2011 को आया था और आखरी एपिसोड 2 मार्च 2018 को आया था इसो की कहानी की बात करें तो सो की कहानी दो बहनों सीमर और रोली के इर्दगिर्द घूमती है जिनकी बारदवाज प्रिवार के बेटो प्रेम और सिदान से साधी होती है कैसे दोनों बारदवाज प्रिवार में आने वाली समश्याओं का सामना करती है और कैसे बार्दोज परिवार की सरसेष्ट बहुए बनती हैं इसी कंसेप्ट पर ये सोच चलता रहता है इसोगी काश की बात करे तो इसो में पहले सिमर का रोल दिपिया ककड ने किया है बाद में कुछ सेम्य के लिए किर्टी कैलकर ने सिमर का रोल किया है और रॉली का रॉल अविकागोर ने किया है चिजथा प्रेम भारदुआजगा रॉल सोईभ इबराहिम ने और स्रिधांत भारदुआजगा रॉल मनीष राइसिंग ने किया है अब बात करते है कि आखिर ये सो बंद क्यों हो गया था ये कलर्श टीवी के सबसे लोग प्रिय एव सबसे अधिक समय तक चलने वाले सोज में से 100 था इस सोज ने कुल 17 एवोर्ड्स जीते हैं और ये कुछ चुनिंदा सोज में से 100 है जिसके 2000 से ज्यादा एपसोड्स आये हैं इतना लोग प्रिय वे इतनी सफलता के बाद इस सोज को 2 मार्च 2018 को बंद कर दिया गया था इस सोज के बंद होने आकारण सोज की लीड एक्टर्स दिपिगा ककड का सोज को छोड़ देना था दिबिया ककड को किर्ती केलकर ने रिप्लेस किया पर किर्ती सो की गिर्ती टी आरपी को नहीं रोक सकी इसे पहले सो को अविका गूर मनीश राइसिंगन और शोई इबराहिम ने भी छोड़ दिया था पर कैसे ने कैसे सो में लीप लाकर सो को उस समय बंद होने से बचा लिया गया था पर फिर जब दिबिया ककड ने सो को छोड़ा तो सो की टी आरपी लगातार गिरने लगी और जिसके कारण सो को बंद कर दिया गया इसोगे बंद होने आकारण शोग की लीड एक्टरस दिपिवा ककड़ का सोग को छोड़ देना था जिसकी वज़े से सोग की टीरपी गिरने लगी और शोग को बंद कर दिया गया तो दोस्तों क्या आपने ये सोग देखा है प्लीज कमेंट जरूर करें और अगर वीडियो ची लगी है तो चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें क्योंकि हम आपके लिए ऐसे इंट्रस्टिंग वीडियो जलाते रहते हैं